यूं कहा जाता है कि जिस व्यक्ति के जीवन में कालसर्प दोष होता है या फिर पितृदोष होता है तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में लगातार ताउम्र नौकरी संबंधित समस्याएं बनी रहती हैं या फिर व्यवसाय संबंधित समस्याएं इतनी ज़्यादा बनी रहती है कि अगर उसका व्यवसाय थोड़ा अच्छा भी चलता है तो कहीं ना कहीं से उसे कर्ज जैसी समस्याएं घेर लेती हैं या फिर घर में ही या फिर कहीं और से भी कुछ ना कुछ ऐसी परेशानी अवश्य ही उसके जीवन में आ जाती है कि उसकी वजह से उसका फिजूल खर्च बढ़ जाता है, जितनी भी उसकी सेविंग्स होती हैं उनका भी नुकसान होने लग जाता है। और कालसर्प दोष और पितृदोष, यह जो दोष हैं दोनों ही दोष ऐसे हैं जो बिल्कुल एक गुप्त तरीके के रूप से होते हैं, यानी कि कई लोगों को तो इसके बारे में पता ही नहीं होता है कि उनके जीवन में कालसर्प दोष है, पितृदोष है या फिर नहीं है। अभी वैसे तो थोड़े से ही संकेत हमने आपको बताए हैं, लेकिन इस वीडियो में विस्तार से हम आपको बताते हैं कि जैसे अगर आपके जीवन में कालसर्प दोष है, पितृदोष है, तो उनको बड़ी आसानी से आप चेक कर सकते हैं कि आपके जीवन में, आपके घर में किसी व्यक्ति को तो नहीं है, कहीं उसकी वजह से तो घर में गृह कलेश नहीं होता है। तो जब आप जान जाते हैं तभी आप ठीक कर पाते हैं। अगर आपको किसी चीज़ के बारे में पता ही नहीं चल पाता है कि ये परेशानी है तो आखिर ठीक कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय हर हर महादेव अवश्य ही लिख दें, जिससे भगवान शिव की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे। और आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन भी अवश्य दबा कर रखा करें, जिससे कोई भी वीडियो मिस ना हुआ करे। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ तो ये है कि अगर किसी व्यक्ति के जीवन में कालसर्प दोष होता है तो ऐसा व्यक्ति हमेशा ही शत्रुओं से परेशान रहता है, यानी कि कभी भी उसकी ज़िंदगी में ऐसा नहीं होता है कि शत्रु उसे परेशान ना करें। जहां भी वो जाता है हमेशा ही कालसर्प दोष होने के कारण शत्रु उसके जीवन में अपने आप आकर्षित होते चले जाते हैं। ठीक इसी प्रकार जिन भी लोगों के जीवन में पितृदोष अगर उत्पन्न होता है या होता है तो उस घर में कभी भी शांति नहीं बनती है, हमेशा गृह कलेश बना रहता है। घर के जितने भी लोग होते हैं आपस में बिल्कुल दुश्मनी जैसा स्वभाव करते हैं, एक दूसरे को देखकर चिढ़ते हैं, यानी कि अपने आप को आपस में एक नहीं मानते हैं, बिल्कुल परिवार तितर बितर जैसा हो जाता है। तो पितृदोष किस प्रकार से उत्पन्न होता है ये भी आप जान लें सबसे पहले तो कि अगर जो आपके पितर हैं अगर वो कहीं पर फंस जाते हैं, उन्हें मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो पाती है, उनकी पूजा आपने नहीं कराई होती है, उनका ध्यान, उनका आदर सत्कार आदि वगैरह अगर आप नहीं करते हैं तो ये समझ लीजिए हमेशा के लिए पितृदोष घर पर लग जाता है। ऐसी बात नहीं है कि यह बिल्कुल दूर होता नहीं है, इसे भी बड़ी आसानी से दूर किया जा सकता है, उसके बारे में भी हम आपको विस्तार से बताएंगे। और जो कालसर्प दोष होता है यह तो एक प्रकार से कुंडली में ही ग्रहों के ही कारण हो जाता है। और जब कालसर्प दोष उत्पन्न होता है तो ये अपने आप ही, अगर अकेला ही कालसर्प दोष होता है तो उस व्यक्ति को इस प्रकार से प्रतीत होता है जैसे उस व्यक्ति पर किसी ने काला जादू कर दिया हो, तंत्र मंत्र क्रियाएं कर दी हो, टोने टोटके आदि वगैरह कर दिए हो, क्योंकि काल सर्प दोष उत्पन्न हो जाने की वजह से उस व्यक्ति का मानसिक संतुलन बिल्कुल बिगड़ सा जाता है और उसका चंद्रमा ग्रह, चंद्र ग्रह भी खराब हो जाता है, जो कि मन का कारक ग्रह होता है। तो ये लक्षण अगर आपको आपके घर में, आपको या किसी को भी दिखते हैं तो आप तुरंत समझ जाएं कि इन दोनों दोषों में से कोई ना कोई एक दोष अवश्य है। लेकिन अब बात ये खड़ी होती है कि इन दोषों को अगर शांत करना हो तो कौन-कौन सी चीज़ों को घर में करते रहना चाहिए जिससे कोई ज़्यादा खर्चा भी ना हो और समस्या का छुटकारा भी हो जाए। तो दोस्तों, आपको सबसे पहली चीज़ तो ये बता दें कि जब भी आप सुबह उठा करें तो सुबह उठते ही मुंह हाथ धोकर कुछ भी आप पानी ना पिएं, कुछ भी ना खाएं और सबसे पहले आपको जहां से आप पानी लेकर पीते हैं, जैसे कि आरओ, कोई मटका या कोई भी जगह जहां से आप पानी लेकर पीते हैं, सबसे पहले उसे एक तांबे के लोटे में रोज रात को भर के रखा करें और सुबह उठते ही ये जो लोटा है इस लोटे के जल को घर के बाहर बिल्कुल छिड़काव कर दिया करें। पहले के ज़माने में जो पुराने लोग होते थे उन सभी को ये सारी चीज़ें पता होती थी और आपने खुद भी काफ़ी सारे दुकानदारों को देखा होगा जो पहले के पुराने ज़माने के होते थे, वो क्या करते थे, पहले दुकान खोलने से पहले, दुकान खोलने के बाद पूजा पाठ आदि वगैरह करते थे, दुकान के बाहर छिड़काव करते थे। और पहले की जो महिलाएं होती थी उन्हें भी बताया जाता था, वो अपनी लड़कियों को भी यही सिखाती थी कि सुबह उठकर घर के बाहर छिड़काव करो, पानी छिड़को। तो ऐसा अगर किया जाता है तो इससे गृह कलेश शांत होता है और पितरों को तृप्ति प्राप्त होती है। लेकिन आजकल ये सारी संस्कृति बिल्कुल ख़त्म सी ही हो गई है और यही कारण है कि सभी लोगों के जीवन में इतनी परेशानी बनी रहती है कि खुद भी वह समझ ही नहीं पाते हैं कि इतनी परेशानी आखिर आ कहाँ से रही है। अगर आप आज से 30 या 40 साल पहले के लोगों की ज़िंदगी देखेंगे तो आप खुद ही देख पाएंगे अपने दादा को, अपने परदादा को या अपने पिता को ही, जब वो छोटे थे आप उनसे खुद भी पूछ सकते हैं कि पहले के ज़माने में वह कार्य करके आते थे, बाहर से काम करके आते थे और बिल्कुल शांतिपूर्वक खाना खा के शांति से सो भी जाते थे, सुबह जल्दी उठ भी जाते थे और अपने काम पे भी चले जाते थे और पूरा जीवन उन्हें कभी भी टेंशन का, डिप्रेशन का कोई सामना करना नहीं पड़ता था। लेकिन आजकल छोटे-छोटे बच्चों को ही डिप्रेशन हो जाता है, टेंशन हो जाती है, तो वो इसीलिए हो जाता है क्योंकि आजकल बिल्कुल Lifestyle बिल्कुल चेंज सा ही हो गया है और ज़्यादा लोगों को जानकारी भी नहीं है। लेकिन आप बिल्कुल भी चिंता ना करें, हम अपने वीडियोस में हमेशा आपको बताते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाकर अवश्य ही रखा करें। तो दोस्तों, जिस प्रकार हमने आपको बताया है, सुबह उठकर घर के बाहर छिड़काव किया करें और अगर आपका कोई फ्लैट है, बाहर पानी नहीं फेंक सकते हैं तो इस बात का ध्यान रखा करें कि उस जो वो लोटा है उसका जो जल है उससे पोछा लगा दिया करें। बस इतना भी आप कर सकते हैं। उस जल से आप घर के दरवाज़ों को साफ कर दिया करें, घर की खिड़की के बाहर डाल दिया करें, क्योंकि फ्लैट में जो खिड़कियां होती है वहां से तो पानी डाला जा सकता है, अपनी बालकनी में डाल दिया करें। यानी कि जहां जहां से हवा आती है, प्रवेश द्वार होता है, वहां पर सारी जगह छींटे इसके आप लगा दिया करें। रोज़ सुबह उठ के ये नियम बना लें और रोज़ सुबह उठकर एक दीपक भी अवश्य ही जलाया करें भगवान शिव के लिए, भगवान विष्णु के लिए, क्योंकि ये पितरों के देवता होते हैं। महामृत्युंजय मंत्र को घर में चला के रखा करें, क्योंकि यह मंत्र घर में अगर चलता रहता है तो इससे भी पितृदोष, कालसर्प दोष उत्पन्न नहीं होता है। कालसर्प दोष खास करके महामृत्युंजय mantra के जाप की ध्वनि जो होती है, जो वाइब्रेशन प्रोड्यूस होती है, उसमें अगर आप रहते हैं, उसके आसपास अगर आप रहते हैं, तो इससे कालसर्प दोष नलीफाई हो जाता है, यानी कि कार्य नहीं करता है। अगर होता भी है तो उसका कोई असर उस व्यक्ति पर नहीं पड़ता है। यह आसान सी चीज़ इसीलिए हम आपको बता रहे हैं क्योंकि इनमें ज़्यादा खर्चा नहीं लगता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है पूजा पाठ भी काफ़ी लोग करवा लेते हैं, उन्हें कोई लाभ नहीं मिल पाता है। इसकी वजह यही होती है कि सही से हो नहीं पाता है तो दोबारा से परेशानियां आने लग जाती हैं। लेकिन इन चीज़ों को भी आप जान लें कि कैसे इनके असर को बेअसर किया जा सकता है। अब दोस्तों आपको बता दें कि आपने ये खुद भी सुना होगा, देखा भी होगा कि जब किसी लड़की को, किसी महिला को बच्चे पैदा होते हैं तो उसके आसपास नीम की झाड़ी लगाई जाती है। वो इसीलिए लगाई जाती है कि क्योंकि कई बार ऐसा होता है जब छोटा बच्चा पैदा होता है तो बुरी शक्तियाँ या जिन पितरों को मुक्ति प्राप्त नहीं हुई होती है वो इधर-उधर भटकने लग जाते हैं, चिंता परेशानी जैसा माहौल उत्पन्न कर देते हैं। और नीम की झाड़ी लगाने से बुरी शक्तियाँ, सारी जितनी भी ये बेकार की शक्तियाँ होती हैं वो दूर भागती हैं और उस घर में रह रहे लोगों पर असर नहीं डालती हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखा करें कि जब भी अगर आपके घर में लगातार एक के बाद एक परेशानी बढ़ने लग जाती है और आपको उस समय कुछ भी समझ में नहीं आता है कि क्यों आखिर ऐसा हो रहा है, तो सबसे सरल चीज़ यही है कि नीम की झाड़ी को रोज़ लाया करें, घर के मुख्य द्वार पर लगा दिया करें, टांग दिया करें, रोज़ फिर अगले दिन उसे वहीं पर फेंक के आया करें और रोज़ नई एक झाड़ी को तोड़कर लाकर वहां पर लगाते रहा करें। और ऐसा जब आप करना शुरू कर देंगे तो आप खुद देखेंगे कि जो जो परेशानी आपके घर में उत्पन्न हुई थी, गृह कलेश के कारण हुई थी, तो वो परेशानी दूर होने लग जाती है। सबसे बड़ी खासियत तो पितृदोष की ये होती है कि अगर किसी घर में पितृदोष होता है तो उस घर में कभी भी ऐसी बहू नहीं आ पाती है जो घर के फेवर के बारे में सोचती है। क्योंकि आजकल आप खुद देखिए कि बहुत सारे लोगों के जीवन में ये परेशानी होती है कि शादी तो वह कर लेते हैं, लेकिन शादी के बाद जो बहू शादी होकर आती है वो घर में लाखों मुसीबतें और परेशानी उत्पन्न करने लग जाती है। जैसे पहले की महिलाएं होती थी उस समय में इतनी ज़्यादा परेशानी नहीं होती थी, लेकिन आजकल तो हर दूसरे तीसरे घर में इसी प्रकार की परेशानी मिलती है। तो दोस्तों ये भी पितृदोष का एक मुख्य लक्षण है, क्योंकि आप खुद सोचिए कि अगर पितृ ही तृप्त नहीं हो पाते हैं, शांत नहीं हो पाते हैं, अपने बच्चों से प्रसन्न नहीं हो पाते हैं, तो कैसे वो आशीर्वाद दे पाएंगे। वह खुद ही बंध जाते हैं और उनके बंध जाने की वजह से घर में सारी परेशानियां खड़ी होने लग जाती हैं। वो लक्षण देते हैं कि उनके बंधन को मुक्त किया जाए। तो इसके लिए आप सबसे सरल चीज़ तो ये कर सकते हैं, पशु पक्षियों की सेवा किया करें, पीपल वृक्ष के पास जल भर के रखा करें, शिव मंदिर में नंगे पैर जाया करें, घोड़ों को चने खिलाया करें, मछलियों को आटा खिलाया करें। खास करके पशु और पक्षियों की अगर सेवा करी जाती है तो पितृदोष काफ़ी हद तक बेअसर किया जा सकता है। ये जितनी भी चीज़ें हमने आपको बताई हैं बेहद आसान है, इन्हें कोई भी व्यक्ति कर सकता है और ऐसी चीज़ें हैं जो बिल्कुल एक हैबिट इन्हें आप बना सकते हैं, इनमें कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है।
बल्कि अगर आप देखेंगे कहीं पर कोई व्यक्ति अगर पशु पक्षियों को खाना खिलाता रहता है तो उसके चेहरे पर एक अलग सी ही प्रसन्नता आपको खुद देखने को मिलेगी। और वो भी इसीलिए होता है क्योंकि पितृ ऐसे व्यक्ति पर प्रसन्न रहते हैं। ठीक इसी प्रकार शिव मंदिर में जाया करें, नंगे पैर जाया करें, शिव मंदिर की 108 परिक्रमा किया करें, क्योंकि 108 परिक्रमा करने से भी पितृदोष, कालसर्प दोष समाप्त होते हैं। पीपल वृक्ष की परिक्रमा किया करें, बरगद वृक्ष की किया करें, रोज आधे घंटे सूर्य में नमस्कार करते हुए बैठा करें, शाम को बैठा करें या किसी भी समय, सुबह के समय, दिन के समय, शाम के समय, कभी भी जब आपको समय मिलता है तो सूर्य की ओर बस नमस्कार करते हुए आप बैठ जाया करें और प्रार्थना किया करें जो आपके दोष हैं, जो आपकी गलतियां जो आपसे हो जाती हैं उन्हें दूर करें, क्योंकि सूर्य में एक ऊर्जा ऊष्मा होती है जो हर प्रकार की नेगेटिव ऊर्जाओं को समाप्त और जलाने में बिल्कुल सक्षम होती है। तो इस वीडियो में बहुत सारी चीज़ें हमने आपको बता दी हैं। आने वाले वीडियोस में और भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताएंगे, साधनाओं के बारे में बताएं, बताएंगे, जिससे आप उन चीज़ों को भी कर सकते हैं। इस खास जानकारी को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें जिनके साथ ये परेशानी होती है, जिससे वह भी समझ सकें और इनको जानकर ठीक कर सकें, अपने Lifestyle को बदल सकें और अपनी परेशानियों से मुक्त रह सकें। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन भी दबा कर रखा करें, जिससे कोई भी वीडियो मिस ना हुआ करे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।